Hello friends, welcome to drama spoiler. Part 3 देखने आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और हाँ, ये पार्ट कैसा लगा जरूर बोलना। पार्ट 3 के स्टार्टिंग में हम देखते हैं लियांग हुआन के सामने खुद को पनिश करते हुए बोलता है, सुनो तो, मैं तुमसे झूठ बोलना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे घर वाले वो वरीड थे, कहीं बाहर लोग मेरे रईस होने के वजह से मुझ-, मुझे चीट ना कर दे और इसीलिए ही मैं तुम्हें मेरे फैमिली बैकग्राउंड छुपाया था। हुआन बोलती है, तो तुम कहना क्या चाहते हो, मैं तुम्हें धोखा देने वाली थी? लियांग बोलता है, नहीं नहीं, बाद में सच बोलना चाहता था लेकिन डर लग रहा था, तो मैं प्लीज माफ कर दो ना प्लीज। हुआन बोलती है, ठीक है मैं माफ कर दूंगी, लेकिन तुम्हें प्रॉमिस करना होगा आज के बाद तुम कभी मुझसे झूठ नहीं बोलोगे। ये सुनते ही धीरे से लियांग हुआन के पास बैठते हुए बोलता है, हाँ हाँ कभी नहीं बोलूंगा, और ना मैं घर जाके एक ड्राफ्ट बनाऊंगा, उसमें दस्तखत और फिंगरप्रिंट भी दे दूंगा। ये सुनते ही हुआन उसे धक्का दे के बोलती है, ए जाओ यहाँ से, उधर जाके बैठो। और फिर से लियांग के सर पे लगता है, वो चिल्लाता है तो हुआन क्या हुआ बोल के उसके सर पे कहाँ चोट लगा था उसे देखती है। उसकी केयर देख के लियांग गले लगते हुए बोलता है, मुझे पता है तुम मुझे बहुत प्यार करते हो, अब माफ भी कर दो। और तभी फिर से हुआन को कॉल आता है। ये देख के लियांग बोलता है, फिर से तुम्हारी माँ? हुआन बोलती है, नहीं मिस्टर याओ है। और कॉल रिसीव करती है तो उधर से याओ बोलता है, कल से तुम अपने पोस्ट पे ही काम करना, लेकिन ये याद रखना, लेकिन याद रखना ये तुम्हारे लिए एक वार्निंग था, आगे भी अगर ऐसा कुछ हुआ मैं तुम्हें निकाल दूंगा। हुआन थैंक्स बोल के लियांग को ये खुशखबरी देती है। ये सुनते ही लियांग भी बहुत खुश होके हुआन को हग करके बोलता है, ये मेरी हुआन की जॉब नहीं गई और वो मुझे माफ भी कर दी। ये शाम को जब हुआन घर वापस आती है वो देखती है गली के बाहर पापा और जाओ खड़े थे। हुआन जब पूछती है, आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? पापा बोलते हैं, मैं डस्टबिन फेंकने आया था। और जाओ बोलता है, मैं, मैं हाँ मैं तो यहाँ ऐसे ही टहलने आया था। लेकिन दोनों हुआन के लिए वेट कर रहे थे। फिर पापा बोलते हैं, चलो तुम दोनों, आज मैं तुम दोनों को आइसक्रीम खिलाता हूँ, बहुत दिन से हमने आइसक्रीम नहीं खाया। फिर तीनों आइसक्रीम खाते हैं। फिर वो दोनों लियांग के बारे में पूछते हैं। हुआन सारी बातें बोलती है तो पापा बोलते हैं, लियांग को बोलो वो घर आए, हमसे मिले, वो कैसा है क्या है हमें पता भी नहीं है। फिर तीनों बहुत देर तक बातें करते हैं। इधर माँ जब रूम साफ कर रही थी उसे हुआन की लैपटॉप ओपन मिली। ये देखते ही माँ हुआन के मैसेज बॉक्स खोल के मैसेज देखी और डेनिस ग्रुप के बारे में इंक्वायरी भी कर ली। जब ये तीनों घर लौटते हैं देखे माँ ये कर रही है। हुआन बोलती है, माँ तुम ये क्या कर रही हो? माँ बोलती है, हुआन लियांग जो बोल रहा था सब सच है, वो बहुत रईस है, अच्छा है अच्छा है, तुम उससे शादी कर लो, मैं चलती हूँ, मैं गुड नाइट। हुआन कुछ बोलने से पहले पापा बोलते हैं, हुआन तुम सो जाओ, उससे मैं बात करूंगा और बोलूंगा आगे से वो तुम्हारी चैट ना पढ़े। दूसरे दिन जब हुआन होटल जाती है, लीली तो बहुत खुश हो जाती है, लेकिन यो यो हुआन को देख के ऐसे मुंह बनाता है जैसे मानो उसे करंट लग गया। फिर एक मीटिंग होता है जहाँ याओ बोलता है, यहाँ तुम लोगों को मैं दो ही बातें बोलने के लिए बुलाया हूँ। पहला, आज से Cheng Huan फिर से काम पे आएगी और दूसरा मैरिज सीजन आ रहा है, कैसे ज्यादा से ज्यादा लोग हमसे जुड़े, इसलिए अच्छे से प्लानिंग करो, एक कैंपेन रखो और हाँ, जो सबसे अच्छी प्लानिंग बनाएगी उसे बोनस के साथ हमारे होटल में दो दिन ठहरने के लिए कूपन मिलेगा। फिर याओ जाने के बाद मैनेजर भी बहुत सारा बात बोलता है, जैसे कि कुछ भी हो जाए अपनी मार्केटिंग टीम का नाम जरूर रखना, अच्छा सा अच्छा प्लानिंग बनाना और विनर को क्या मिलेगा तो तुम लोगों को पता है। फिर सभी लोग जाते हैं प्रोजेक्ट बनाने। इस चक्कर में हुआन ओवरनाइट भी करती है और लियांग जब मैसेज भेजता है, बहुत काम हो गया, अब आ जाओ नीचे, मैं वेट कर रहा हूँ। फिर हुआन नीचे आई, लियांग उसके लिए खाना भी लाया था और दोनों ढेर सारे बातें करते हैं। फिर से लियांग हुआन को माफी मांगता है और दोनों जब करीब आते हैं फिर से माँ की कॉल आ जाती है। फिर से माँ कॉल करके पूछती है, कहाँ हो, इतनी देर हो गई, कब आओगे? वो कुछ आंसर देने से पहले ही लियांग फोन छीन के बोलता है, आंटी क्या मैं कल आपके घर आ सकता हूँ? ये सुन के माँ खुशी से बोली, हाँ हाँ क्यों नहीं, जरूर आना। फिर उन्हें याद आई कि रूम तो साफ नहीं है, तो वो मिस्टर माओ को बोलती है, सुनो ना कल लियांग आएगा हमसे मिलने। पापा बोलते हैं तो? माँ बोलती है तो क्या, जल्दी से ये घर साफ करने में हेल्प करो। पापा बोलते हैं तुम भी ना, घर साफ करने से क्या होगा, हमारा ये छोटा सा घर भिला बन जाएगा क्या? ये सुन के माँ बोलती है कम से कम थोड़ा जगह तो बनेगा, ये टेम्पररी बेड को निकाल दो यहाँ से। पापा बोलते हैं नहीं क्या जरूरत है। ये सुन के माँ ऐसे घूरने लगी। तुरंत पापा घर साफ करने लगे और माँ भी उन्हें हेल्प करने लगी। सुबह माँ बहुत सारी डिश बनाने लगी और हुआन जब उन्हें हेल्प करने आई वो उसे भेज दी, ये बोल के जल्दी से रेडी हो जा। लेकिन इधर लियांग जब रेडी होके निकला तभी वहाँ उसका माँ आके बोलती है चलो मेरे साथ। लियांग बोलता है कहाँ? माँ बोली कल बोली थी ना तुम्हें मेरे साथ मिस जैंग से मिलने जाना है। तो लियांग मना करने पर माँ बोलती है ये ब्लाइंड डेट मैं नहीं तुम्हारे पापा फिक्स किए हैं। लियांग गुस्सा तो होता है लेकिन उसे जाना पड़ता है और वहाँ से भी और वहाँ से निकल भी नहीं पाता क्योंकि उन दोनों के माँ दूर बैठे उन्हें देख रहे थे। वो हुआन को मैसेज करता है, सॉरी हुआन मैं ट्रैफिक में हूँ, जैसे ही ट्रैफिक खत्म होगा मैं वहाँ पे पहुँच जाऊंगा। हुआन पे, हुआन के घर पे सभी रेडी हो रहे थे और पापा शराब भी लाए थे। और लियांग इधर जैंग को बोल रहा था, सुनो मेरा गर्लफ्रेंड है, मैं पापा के वजह से यहाँ आया हूँ, तुम थोड़ा मुझसे बात करने की एक्टिंग कर ले, फिर मैं यहाँ से चला जाऊंगा। फिर वो दोनों को बात करता देख इन दोनों के माँ खुश होके उन दोनों को स्पेस देने के लिए चले जाते हैं। दूसरे ओर याओ अपना ग्रैंडमा के साथ टहल रहा था। ग्रैंडमा उसे उसके बचपन के बारे में याद दिला रही थी, जैसे कि देखो ये पेड़ तुमने लगाया है और भी बहुत कुछ। उनके बातों से पता चला याओ के पापा अभी जेल में हैं और वो जल्दी छूटने वाले हैं और दादी दूसरी शादी की थी और उनकी एक सौतेला बेटा भी है। याओ पूछता है, दादी एक बात पूछूं, आप नर्सिंग होम में क्यों रहते हो, क्या वो लोग आपको खराब बिहेव करते हैं? दादी बोलती है, अरे नहीं नहीं वो तो अच्छे हैं, लेकिन मैं अपने दूसरे पति से मिडिल एज में शादी की थी, ये तो जाहिर है उनका बेटा मुझे नापसंद करता हो, लेकिन मेरे स्टेप सन के बेटी बहुत अच्छी है, वो अक्सर नर्सिंग होम आती है और मेरी ख्याल भी रखती है।
अरे हाँ, वो तुम्हारे होटल में तो काम करती है, मैंने ही उसकी जॉब वहाँ पे लगाई है। याओ बोलता है करती होगी, मैं तो अभी अभी होटल में ज्वाइन हुआ हूँ, मैं हर किसी को नहीं जानता। तो दादी बोलती है ठीक है, मैं तुम्हें मिलाऊंगी उसके साथ, उसकी नाम म्याओ Cheng Huan है। ये सुनते ही याओ को सदमा लग जाता है। फिर वो दोनों रेस्टोरेंट जाते हैं, खाना खाने के लिए ऑर्डर भी करते हैं। उसी वक्त दादी लियांग को देख के लियांग के पास आके पूछती है, लियांग तुम यहाँ और ये कौन है? लियांग कुछ बोलने से पहले जैंग बोलती है, हेलो मैम, हम ब्लाइंड डेट पे आए थे। लियांग बोलता है, नहीं नहीं दादी, मेरे पापा ये डेट प्लान किए हैं, मुझे इसके बारे में कुछ पता नहीं था। दादी बोलती है, ओके ये तुम्हारा बिजनेस है, मैं चलती हूँ, बाय। और वो जाने के बाद जैंग भी वहाँ से चली जाती है। उधर हुआन की पूरा परिवार लियांग के वेट कर रहा था। जाओ को भूख लग रहा था तो वो खाने जा रहा था, लेकिन माँ उसे रोक के बोलती है, रुक जाओ, लियांग को आने दो। तो जाओ गुस्से से बोलता है, तो ठीक है, मैं चावल खा सकता हूँ ना। और जब किचन से चावल लाने जाता है, माँ बोलती है, रुको ये कल की है, ये फ्रेश वाला है, लो। ये सब देख के हुआन बोलती है, माँ पापा लियांग का मीटिंग है, वो लेट हो जाएगा, आप लोग खा लो। लेकिन माँ वेट करने को बोलती है। तभी हुआन के पास दादी की मैसेज आई कि लियांग यहाँ पे ब्लाइंड डेट पे आया है और बोल रहा है ये उसका पापा अरेंज किए थे, थोड़ा ठंडे दिमाग में इस ये सब क्या चल रहा था उसे जरूर पूछना। ये पढ़ के हुआन सैड हो जाता है और गुस्सा भी, और वो बोलती है माँ पापा आप लोग खा लो। और वो बोलती है माँ पापा आप लोग खा लो, वो नहीं आने वाला, आज वो बिजी है, और हाँ मेरी एक पार्सल आया है, मैं जा रही हूँ उसे लाने। हुआन को गुस्सा देख के खाना छोड़ के जाओ भी अपने बहन के पीछे जाता है। नीचे हुआन लियांग को फोन करके पूछती है, नीचे हुआन लियांग को फोन करके उस ब्लाइंड डेट के बारे में पूछती है। फिर बोलती है क्या मतलब पापा फिक्स किए थे, तुम तो बोल रहे थे तुम्हारे पेरेंट्स मुझे पसंद करते हैं, तो ये सब क्या है? नहीं नहीं कोई जरूरत नहीं घर आने का। लेकिन तभी वहाँ लियांग आके बोलता है, नहीं हुआन मैं यहीं आ रहा था, वहाँ ब्लाइंड डेट पे नहीं काम के बारे में बात करने गया था, वो मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया था। ये सुन के भी हुआन चुप नहीं होती, बोलती है यहाँ तमाशा मत करो, चले जाओ यहाँ से, कोई जरूरत नहीं मेरे पेरेंट्स से मिलने की। मेरी माँ सुबह से खाना बना रही है और मेरे फैमिली मेंबर अब तक भूखा है, तुम आओगे तो हम खाना खाएंगे और तुम ब्लाइंड डेट पे गए थे। ये सब जाओ सुन लेता है और वो गुस्से से लियांग को मारने के लिए आ ही रहा था, कोई और आके लियांग को मारती है और वो कौन था देखते हैं अगले एपिसोड में। Bye bye, thanks for watching.